Hi guys, welcome back to Adhira's family channel. मैं हूँ प्रिया। कैसे हैं आप सब? I hope सब अच्छे होंगे। सो बाय the way, मैं बहुत दिनों बाद वीडियो शूट कर रही हूँ। सो, मैं आज Durga Puja look शेयर करने वाली हूँ आपके साथ। देखिए किस तरह से टर्न आउट होता है। और मैंने सोचा है कि मैं दुर्गा पूजा के लिए फाइव या फोर लुक आपके साथ शेयर करूँ। सो, देखते हैं किस कैसे आता है। और मुझे ना पता नहीं है, बहुत दिनों बाद शूट करूँ तो मेरे को ना एकदम फोकस नहीं हो पा रहा है मेरा कैमरे की तरफ। सो माइंड मत करना, क्योंकि बहुत दिनों बाद अगर आप गैप ले लेते हो तो समझ में नहीं आता है। सो, करते हैं स्टार्ट। अगर आप मेरे चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब करना, और ये वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो लाइक करना और अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ शेयर करना। और अगर आप इंस्टा पे मुझे नहीं फॉलो करते हैं तो वहाँ पे भी मुझे फॉलो करना, इंस्टा आईडी मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी। So let's get started.
So guys, यहाँ पे हम लगाएंगे गुड वाइब्स का टोनर। और मैंने स्किन फेस वॉश करके ही उसके बाद डायरेक्ट टोनर लगाया था। उसके बाद Ponds की लाइट वेटेड मॉइस्चराइज़र लगाऊंगी। और मैंने आईब्रो पहले ही फिल कर लिया था। आई I mean mean, मैंने इसको ना वीडियो में ऐड नहीं किया है, मैंने ऑफ कैमरा ही सेट कर लिया था। और उसके बाद मैंने ये Swiss Beauty का highlighter लगाया, highlighter सॉरी primer लगाया। इसमें हाईलाइट भी है और primer भी है, तो मॉइस्चराइज़र तीनों का काम कर देता है ये। सो बहुत अच्छा प्रोडक्ट है, एक बार आप ट्राई करना, बहुत ही अच्छा ग्लो देता है आपके फेस को। उसके बाद मैंने NY Bae का conceler लगाया, my favourite. और पहले हम आई मेकअप करेंगे, सो मैं आईज़ के ऊपर ही लगाऊंगी और अपने आईब्रोज़ के अराउंड भी क्लीन दिखाने के लिए अपने आईब्रोज़ को वहाँ पे conceler लगा लेंगे, जिससे कि आपकी आईब्रो बहुत उठ के दिखती है, इन्हांस होती है। और उसके बाद मैंने ब्यूटी ब्लेंडर से अच्छे से इसको ब्लेंड कर लिया था। सो गाइस, मेरे को ना वॉइस ओवर करना पड़ रहा है, मतलब आई मीन फ़ैन गर्मी ज़्यादा होती है ना इसकी वजह से। और तो ये देखिए मैं अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी, इससे आपकी आईब्रो बहुत ऐसे उठ के दिखती है, बोलते हैं ना, इसलिए। उसके बाद मैंने लूज़ पाउडर लिया लैक्मे का और उससे सेट कर लिया अपने आइज़ को, नहीं तो आपकी आइज़ पे ना क्रीज़ हो जाती है, इसलिए जल्दी से सेट कर लेना चाहिए। उसके बाद मैंने Swiss Beauty का आई शेडो पैलेट लिया मिनी वाला, और उसमें से ब्राउन शेड लेके दोनों आइज़ के क्रीज लाइन को मेरे क्रीज़ बना लिया, क्रीज लाइन पे ब्लेंड किया। उसके बाद ये ना मेरे साड़ी से मैचिंग कलर था सेम, बट है ना ये कलर पता नहीं फ़ोन में मेरे कैमरे में अच्छे से नहीं दिख पा रहा है, या फिर उतना पिगमेंटेशन नहीं था इस कलर की, क्योंकि ये इतना भी मतलब डार्क नहीं दिख रहा, बट रियल में बहुत डार्क दिख रहा था, बट कैमरे में पता नहीं क्यों नहीं, लाइटिंग की वजह से भी हुआ होगा। सो इसको मैंने इनर कॉर्नर आउटर कॉर्नर पे लगा के और अंदर मैंने जो हेलो आइस होती है ना वो वाला क्रिएट किया था। सो बीच में है ना मैंने ये वाला लगा लिया था, क्या बोलते हैं, सिल्वर कलर लगाया था। और ये हो गया, बहुत ही मिनिमम आई मेकअप था। उसके बाद मैंने लैक्मे का लिक्विड आईलाइनर लगाया और आईलाइनर लगाते टाइम बहुत टाइम लग जाता है। फिर सेम कलर मैंने ग्रीन जो भी मेरा आई शेडो का था वो लोअर लैश लाइन पे स्मच किया। उसके बाद ये faces Canada का काजल लगाया था मैंने और थोड़ा डार्क लगाया था। और उसके बाद ये मार्स का मस्कारा था, आई थिंक मार्स का ही था, मैं भूल गई हूँ क्योंकि काफ़ी दिन हो गए ना। तो ये देखो मैं यहाँ पे बता रही थी लेसेस को इतना अच्छा कर्ल कर देता है ना, ओ माय गॉड, मतलब आपको आई लैशेस लगाने की ज़रूरत ही नहीं है, समझ लो। देखो कितनी बड़ी हो। उसके बाद मैंने लैक्मे का 9to5 foundation लिया, इसमें मेरा शेड था 02। मैं ना सारे प्रोडक्ट के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी क्योंकि अब मुझे याद नहीं रहता है। और उसके बाद देखो कितना अच्छा ग्लो, बहुत ही कम क्वांटिटी में बहुत अच्छा ग्लो दे देता है, मैट लुक देता है और एकदम फिनिश, एकदम मतलब एकदम ग्लोई मेकअप बना देता है आपको, एकदम एकदम स्मूथ सा। मुझे बहुत पसंद आया लैक्मे के फाउंडेशन, मुझे बहुत पसंद आ रहे आए हैं। मैंने दोनों भी मंगवाए, 3 यूज किए मैंने। उसके बाद मैंने सेम कंसीलर जहाँ जहाँ स्पॉट थे, वैसे तो ये फाउंडेशन लगाने के बाद आपको कंसीलर की नीड नहीं पड़ती है, बट जहाँ जहाँ स्पॉट थे तो मैंने लगा लिए। सो वो अच्छे से ब्लेंड कर लिया मैंने, जो मेरा कंसीलर था डार्क स्पॉट थे वहाँ वहाँ। उसके बाद मैंने NY Bae की कंटोर स्टिक से अब कंटोर किया, थोड़ा बहुत कंटोर करूँगी मैं, नोज़ को कंटोर करना ज़्यादा इम्पोर्टेंट है आपके मेकअप में। और बट फेस अगर आपका बहुत ही चबी चबी सा है या मोटा है तो आप कर सकते हैं फेस को भी, बट मैंने फेस को किया बट मुझे इसे नीड नहीं रहे, बट मैं करती हूँ, मुझे अच्छा लगता है। और उसके बाद मैं आपको दिखा रही थी, देखो कितना अच्छा हो जाता है। उसके बाद इसको अच्छे से ब्लेंड कर लिया ब्यूटी ब्लेंडर से। और मुझे ना ब्रश से ज़्यादा ब्यूटी ब्लेंडर यूज करना ईजी जाता है और पसंद भी है। उसके बाद मैंने नोज़ को कंटोर किया और देख सकते हैं आप अच्छे से कंटोर हो गया। उसके बाद मैंने जो भी मेरा मेकअप था, जो भी क्रीम प्रोडक्ट थे, बेस था, उसको सेट करने के लिए फिर से लूज़ पाउडर से इसको अच्छे से सेट कर लिया। तो और आप है ना अपने नेक को कभी ना भूलिए, नहीं तो अलग ही लगता है आपका मेकअप। सो नेक को कभी ना भूले, वहाँ पे भी पाउडर जो भी फाउंडेशन आप लगाते हैं लगाइए और अच्छे से उसको फॉल बैक होने के बाद आ, जो एक्सेस था उसको रिमूव कर दिया। उसके बाद मैंने क्या लगाया था, ब्लश लगाया था NY Bae का, और उसमें भी मेरा शेड कौन सा था मैं भूल गई, ब्राउन कलर का था। उसके बाद एस एफ आर का highlighter, मैं लिंक दे दूँगी गाइस। उसके बाद highlighter लगाया और highlighter लगाने के बाद ओ माय गॉड, देखिए मैं खुद बोल रही वाव वाव कर करके। उसके बाद मैंने आईब्रोज़ की हाईलाइट किया, नोज़ को हाईलाइट किया। जहाँ जहाँ आपका हाईलाइट पॉइंट है, हाईलाइट पॉइंट मतलब क्या होते हैं, जो जहाँ आपके फेस की फेस उठा हुआ है उसको हाईलाइट पॉइंट बोलते हैं। जहाँ पे आप जब भी आप फेस अपनी लाइटिंग में जाते हैं तो वहीं पे लाइट गिरती है ज़्यादा, तो वहाँ हम हाईलाइट लगाते हैं। तो ये था। उसके बाद मैंने रेड लिप लाइनर लेके अपने लिप्स को ड्रॉ किया। ड्रॉ करके लिपस्टिक लगाने से आपके बिग बिग दिखते हैं लिप्स और अच्छे से लिपस्टिक अच्छे से लग भी जाती है, और आप जिनके होंठ पतले हैं उनके लिए बहुत ही अच्छा लगता है। सो लिप लाइनर यूज करके लिपस्टिक लगाया करें, बहुत अच्छा लगती है लिपस्टिक। उसके बाद मैंने रेड कलर की इनसाइट कॉस्मेटिक की लिपस्टिक लगाई थी, उसमें मेरा शेड ज़ीरो टू था या पता नहीं, मैं बता दूँगी। उसके बाद इनसाइट कॉस्मेटिक का ही मैंने मेकअप फिक्सर से अपने फिक्स कर लिया मेकअप को। उसके बाद इयरिंग्स पहने और यहाँ पे मैं आईलैश बाद में लगाऊंगी। और ये था final look. So I hope आपको ये वीडियो पसंद आए। पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना। सो ये देखिए, तो गाइज़ ये था दुर्गा पूजा का फ़र्स्ट लुक। आई होप आपको ये पसंद आएगा तो ज़रूर शेयर करना। सो, मिलते हैं आपको ऐसे ही नए वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, love you.